हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रोशन। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं टोमेटो राइस बनाने की रेसिपी। बहुत ही इजी तरीका है और बहुत झटपट बन जाता है और खाने में तो बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने दो टमाटर लिया है और इसको हम ये ऊपर का हिस्सा इस तरह से काट लेते हैं। उसके बाद हाफ कट करेंगे और इसके छोटे-छोटे पीसेस करेंगे। वैसे अगर आपको बिल्कुल शॉर्ट में खाना बनाना हो तो बिल्कुल ही आसानी से आप टोमेटो राइस बनाएं, बहुत अच्छा लगता है। और इसके साथ अगर कुछ भी नहीं बनाएंगे तो भी चलेगा, इतना टेस्टी लगता है। एक बार अगर मेरे तरीके से बना लेंगे तो बार-बार ज़रूर बनाएंगे। तो इस तरह से हमने टमाटर को काट लिया है। इसमें हम पाँच से छः कलियां लहसुन का डालते हैं, छोटा सा अदरक का टुकड़ा और एक हमने लाल मिर्च लिया है। और इसको हम ये मिक्सी के जार में डालते हैं और इसको अच्छी तरह से पीस लेते हैं। अच्छी तरह से पेस्ट हमने बना लिया है। और इधर हमने एक टीस्पून जीरा लिया है, चार लौंग, तेज़पत्ता और दालचीनी और छोटी बड़ी इलायची। और ये कुकर में हम ऑयल गरम कर लेते हैं दो टेबल स्पून और इसमें हम डाल देते हैं इस खड़े मसाले को। और एक ये बारीक कटा हुआ प्याज डाल देते हैं, स्लाइस में हमने काटा हुआ है। इस तरह से डालने के बाद इसको गोल्डन ब्राउन होने देते हैं। गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसमें हम टमाटर के ये डाल देते हैं प्यूरी को और थोड़ा सा पानी इस तरह से हम डालने के बाद चलाएंगे और इसमें कुछ मसाले भी ऐड करेंगे। एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। एक चौथाई टीस्पून जीरा काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई टीस्पून ये हमने धनिया पाउडर लिया है। और मसाले बिल्कुल ही कम डालना है। और एक टीस्पून हमने इसमें नमक डाला हुआ है। अगर पहले अभी छोड़ देते हैं, बाद में अगर आपको लगेगा कि कम है तो डाल सकते हैं। इस तरह से हमने अच्छी तरह से भून लिया है। भूनने के बाद एक गिलास हमने बासमती राइस लिया है। बीस मिनट के लिए इसको हमने भिगो लिया था। और इस तरह डालने के बाद थोड़ी देर इस तरह से चलाएंगे, हल्का सा भूनेंगे इसको और पानी डालेंगे one and half glass. Cooker में बना रहे हैं तो बिल्कुल इतना पानी बिल्कुल परफेक्ट है। तो इस तरह से डालने के बाद पूरा हम मिक्स करेंगे सबसे पहले। तो ये हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और हमने चेक किया थोड़ा सा नमक कम लग रहा था तो हम इसमें नमक डाल दिए हैं। तो इस तरह से हल्का सा चला लेते हैं और ऊपर से धनिया पत्ता डाल देते हैं। एक ये ग्रीन चिली हाफ करके हमने डाला हुआ है और ढक्कन लगा देंगे। मीडियम फ्लेम पर एक सीटी लगने देंगे। तो इस तरह से ढक्कन हमने लगा दिया है। एक सीटी आ चुका है और प्रेशर को अपने आप ठंडा होने देंगे। गैस को हमने बंद कर दिया है और इस तरह से देख सकते हैं प्रेशर निकल चुका है। अब ढक्कन हटाते हैं। बहुत अच्छा हमारा ये टोमेटो राइस बना हुआ है। झटपट हमने टोमेटो राइस बना लिया। बहुत अच्छा बना है, बहुत टेस्टी लगता है, बिल्कुल बिरयानी की तरह। इसे आप पुलाव भी बोल सकते हैं, जो भी बोलें, ऐसे भी आप इसे खा सकते हैं। रायते के साथ इसे सर्व करें, या ऐसे भी, आपकी चॉइस है। देख सकते हैं बिल्कुल खिला खिला बना हुआ है। हाथ से भी मैं तोड़कर दिखाऊंगी कि ये बिल्कुल भी ये ऐसे नहीं है, कच्चा सा बिल्कुल नहीं है। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें हमारे चैनल Tara Noor cooking को और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। आप झटपट कोई टेस्टी खाना पसंद करते हैं तो इस तरह से ज़रूर बनाएं।